MHT CET 2025 को लेकर के काफी ज्यादा बच्चे परेशान हैं। उनको दिमाग में ये चल रहा है कि सर इस बार हमारे एग्जामिनेशंस कब होंगे 2025 के, उसके लिए कब नोटिस आएगा, कौन-कौन से शिफ्ट में एग्जामिनेशन होता है, कितने मार्क्स, एग्जाम पैटर्न क्या रहता है, कितनी फीस देनी होगी Registration की, इतनी सारी चीजें होती हैं, आपको नॉलेज नहीं है। तो आपको मैं सारा ऑफिशियल जो रहा था उसके हिसाब से सारी डेट्स बताऊंगा सारे प्रूफ्स के साथ, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखना और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि अभी से पूरी MHT CET के रिलेटेड जितनी भी चीजें होंगी, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, जो भी अपडेट, हर एक चीज इस चैनल पे आएगा, इसलिए जल्दी सब्सक्राइब कर लेना। अब हम बढ़ते हैं आगे। देखो बच्चों क्या क्या डिस्कस होगा। पहले तो प्रीवियस ईयर का नोटिस मैं आपको दिखाऊंगा, ऑफिशियल डेट 2024 की क्या रही थी, क्या एक्सपेक्टेशंस है 2025 की, एलिजिबिलिटी क्या होती है, यहाँ पे आपको Registration charges and exam pattern. Start करें। सबसे पहला नोटिस आपको जो देखने को मिला था वो नाइन्थ ऑफ जनवरी, 9 जनवरी को देखने को मिला था, जिसमें इन्होंने बताया था सीईटी सेल ने हमें सभी कोर्सेज का कि इन सभी कोर्सेज की क्या Registration की डेट्स रहेंगी एंड then जाकर के उनकी कब एग्जामिनेशन की टेंटेटिव डेट है। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा पीसीएम और पीसीबी ग्रुप का। पीसीएम ग्रुप का देख सकते हो 16 से लेकर के 1 मार्च तक इन्होंने दिया हुआ था कि चलेगा आपका Registration. बाकी जो इसका डेट दिया गया था कि एग्जाम का 25 से 30 अप्रैल के बीच में, बट ऐसा हुआ नहीं था, थोड़ा सा और लेट हुआ था, मैं आपको बताऊंगा कब हुआ था। इसके अलावा देख सकते हो इस तरीके से पूरा स्केड्यूल था 16 से लेके 1 मार्च तक एंड then जाकर के आप अगर आप लेट फीस पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा दे करके 8 मार्च तक Registration कर सकते थे। ठीक है, इस तरीके से आपको दिया है। अगर आप लोग पीसीएम ग्रुप से हो या पीसीबी ग्रुप से भी हो तो आपका क्या होता है कि जब एग्जामिनेशन होता है तो सुबह 7:30 बजे आपको पहुंच जाना चाहिए, एग्जामिनेशन हॉल स्टार्ट हो जाता है, लास्ट आप लोग 8:45 तक पहुंच सकते हो। एग्जामिनेशन 9 बजे से लेकर के 12 बजे तक चलता है मॉर्निंग शिफ्ट, एंड आफ्टरनून में 12:30 बजे पहुंच जाओ और ये 2 बजे से लेकर के 5 बजे तक चलता है। ठीक है, तो एग्जामिनेशन स्केड्यूल आपको समझ आ गया। इसके अलावा ऑफिशियल डेट हमारी मैंने आपको बताया नाइन्थ ऑफ जनवरी जो है आपका उस दिन को रिलीज हुआ था। ठीक है, और Registration के लिए 16 जनवरी से 1 मार्च तक मौका मिला था, बाकी डेट एक्सटेंड हुई थी तो उसमें 8 मार्च तक। और देखो कैसे हमारे कितने शिफ्ट में एग्जामिनेशन हुए थे। सेकंड में सोचो अप्रैल में कहा था ना, लेकिन ये मई में चला गया था। सेकंड मई के शिफ्ट 1 शिफ्ट 2 मैंने टाइमिंग आपको बता दी थी। सेकंड मई, फिर थर्ड मई को 3 मई को हुआ था, 4 मई, 9 मई, 10, 11, 15, 16 और 17, यानी कि 1 2 3 4 5 6 7 8 9, टोटल 9 डेज में एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया गया था। इसके अलावा क्या एक्सपेक्टेशंस है, 5 से 10 जनवरी के आसपास आपका जो है नोटिस आ जाएगा एंड then जाकर के इसकी Registration वही 15 जनवरी के आसपास शुरू हो जाएगी और पूरा आपको 1 मार्च तक दिया जाएगा। एग्जामिनेशन कब होगा, लास्ट वीक ऑफ अप्रैल मान लो, ठीक है, अप्रैल मान के चलो लास्ट वीक ऑफ अप्रैल, नहीं तो फिर फर्स्ट वीक ऑफ मई तक शुरू कर ही देंगे। ठीक है, एलिजिबिलिटी यहाँ पे क्या है, एग्जाम सभी बच्चे दे सकते हैं, ऑल ओवर इंडिया से दे सकते हैं, बट मैं कहूंगा कि ये बेसिकली महाराष्ट्र वाले बच्चों के लिए फायदेमंद है MHT CET का एग्जामिनेशन। अदर स्टेट वाले बच्चों को जेईई मेंस के थ्रू लेते हैं, जेईई मेंस ही कंसिडर होता है, तो उसमें ज्यादा मेहनत करो, यहाँ नहीं देने की कोई जरूरत है। बाकी आपका मन है तो दे सकते हो। MHT CET के लिए आपको जो 45% का क्राइटेरिया होता है, किसी भी कॉलेज में अगर एडमिशन लेना है तो क्लास ट्वेल्थ में 45% मार्क्स होने चाहिए, तो वो आपको बस फुलफिल करना है। ठीक है, तो वो आपको फुलफिल करना है। बाकी अगर बीटेक वाले बच्चे हो, जेईई मेंस भी दोगे, 75% का टारगेट अभी लेके चलो। ठीक है, मैंने आपको बताया कि क्या इस, हमारा MHT CET का है, बाकी रिजर्व कैटेगरी से हो तो 40% मार्क्स पे भी चल जाएगा। इसके अलावा रजिस्ट्रेशन फीस कितनी लगती है, तो देखो जितने भी जनरल कैटेगरी वाले बच्चे हैं उन सभी का वन थाउजेंड रुपीज फीस होगा, चाहे होम स्टेट से हो अदर स्टेट से हो। अब बाकी इसके अलावा किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, बैकवर्ड क्लास हो, एस सी एस टी कुछ भी हो, तो आपको एट हंड्रेड रुपीज ही देना पड़ेगा। ठीक है, एग्जाम पैटर्न पे आ जाते हैं। बेसिकली बच्चों ये दो सेक्शंस में बटा होता है, एक मैथमेटिक्स का अलग सेक्शन होता है और फिजिक्स और केमिस्ट्री का अलग सेक्शन होता है। मैथ्स में हमारे 50 क्वेश्चंस एंड फिजिक्स केमिस्ट्री में भी 50-50 क्वेश्चंस होते हैं, यानी कि टोटल क्वेश्चन 150 क्वेश्चंस होते हैं, 150 क्वेश्चंस होते हैं। बट मैथ्स का पेपर थोड़ा सा टफ होता है, इसलिए हर क्वेश्चन के हमें 2 मार्क्स मिलते हैं। देखो 50 क्वेश्चंस हैं, इसके लिए भी 90 मिनट्स मिल रहा है, और फिजिक्स केमिस्ट्री टोटल 100 क्वेश्चंस हैं, इसके लिए हमें भी 90 ही मिनट्स मिल रहा है। तो देखो यहाँ पे मैथमेटिक्स के हर क्वेश्चन के 2 मार्क्स, तो 50 क्वेश्चन है तो टोटल 100 मार्क्स हो गया। एंड फिजिक्स केमिस्ट्री भी हमारे टोटल 100 क्वेश्चन हैं और सब क्वेश्चन के लिए हमें ओनली 1 मार्क्स मिलते हैं। फिजिक्स और केमिस्ट्री में टाइम भी हमें बस 90 मिनट्स ही मिलता है, तो टोटल ये भी 100 मार्क्स, तो टोटल 200 मार्क्स का हो जाता है। और 150 क्वेश्चंस टोटल 3 घंटे में मिलते हैं, 90 minutes for mathematics and physics chemistry के लिए 90 मिनट टोटल मिला करके। ठीक है, हर क्वेश्चन में 2 मार्क्स एंड then जाकर के फिजिक्स केमिस्ट्री में 1 मार्क्स। और इसके बाद जो आ जाता है हमारा, कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, यानी कि तुक्के लगा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, अब बाकी इसके अलावा जो भी आपको अभी से कुछ भी चाहिए, मार्क्स वर्सेस परसेंटाइल चाहिए कि मैं कितना मार्क्स का टारगेट करूं, कितने परसेंटाइल आ जाए, अच्छे कॉलेज में एडमिशन मिल जाए, वो सब वीडियोस भी चाहिए, आप कमेंट करो। strategy चाहिए कैसे अभी इतने कम टाइम में हम लोग अच्छा से अच्छा कर सकें, वो सब चीजें चाहिए तो कमेंट करो बच्चों, आपके लिए वीडियो आ जाएगी। बाकी जब भी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा हर एक चीज इस चैनल पे आ रही होगी, जल्दी सब्सक्राइब करके रख लो। सो बस यार, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।